वेल्कम आप्रिवन स्वागत आप सभीका दोस्तों डिसक्स करेंगे 7 बेस्ट एंडॉइड फोन हैक्स ट्रिक्स एंड टिप्स के बारे में ऐसे टिप्स और ट्रिक्स जो आपके काफी काम क्या हो सकते हैं और जिनके बारे में आपको पता नहीं तो आए बिना समय गमाए हमारा जो default keyboard है वो कुछ इस तरह से fix रहता है यहां मैं दिखाता हूँ आपको यहां देखी यह कुछ इस तरह से हमारा keyboard fix रहता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस keyboard को हम कुछ इस तरह से float भी करवा सकते हैं इनका size भी छोटा बड़ा कर सकते हैं, कुछ इस तरह से, इस तरह से इनका float करा सकते हैं, इनका size बड़ा छोटा कर सकते हैं, तो आए जानते हैं, ऐसा हम कैसे कर सकते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने play store में जाना है, और वहाँ type करना है gboard, g-b-o-a-r-d, gboard, य यह Google का ही keyboard है, और इसे आपको install कर लेना है, और install करने के बाद settings में जाकर इसे अपना default keyboard set कर दीजे, उसके बाद जब भी आपको कोई SMS या WhatsApp message या email टाइप करना हो, तो आप उसे application को open कीजे, और यहाँ पिर आपको नजर आएगा यह तीन dots, और यहाँ नीचे कुछ आपको options नजराएंगे theme, clipboard, text editing, share control, one-handed or floating, आप इस floating वाले पर click कीजिए, तो अब यह देखिए, इसका design कुछ इस तरह का हो गया है, और आप इसे कहीं भी screen पर इस तरह से float करवा सकते हैं, इतना ही नहीं, आप इस keyboard का size भी कुछ इस तरह से change कर सकते हैं, इसके अलावा आप और भी बहुत कुछ कर सकते हैं, जैसे कि आप theme change कर सकते हैं, यानि कि इस keyboard का color change कर सकते हैं, इस तरह का color, या फिर इस तरह का color, या फिर इस तरह का color, या फिर इस तरह का color, इस तरह से अलग-अलग colors आप set कर सकते हैं, इसके अलावा और भी कई सारी options से इस three dots पे click कीजिए, यहाँ पे आपको कुछ आपस नजर आएंगे one-handed जब आप इस one-handed में क्लिक करेंगे तो ये keyboard का design कुछ इस तरह का हो जाएगा जिससे कि आपको इसे one-handed use करने में काफी आसानी होगी अगला जो tips and tricks है वो है WhatsApp से related जब भी हम WhatsApp किसी से करते हैं तो पहले हम WhatsApp application को खोलते हैं और उसके बाद जिससे भी हमें चैट करना हो चाहे वो individual chat हो या फिर group chat हो उस chat में हम click करके फिर उसे open करते हैं और फिर हम वहां पे chatting करते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि आप इस चैट को अपने होम स्क्रीन पर भी लगा सकते हैं उसके लिए आप अपना WhatsApp खोलिए और जिस भी चैट को चाहे वो individual chat हो या फिर group chat हो उसे थोड़ी दे प्रेस करके रखिए और यहां जो three dots आपको नदर आ रहे हैं उपर right corner में वहां स्क्रीन पर तो अब हमें अगर इस group chat के साथ group के साथ chat करना हो तो हम इसे open करेंगे और directly हमारा यह chat open हो जाएगा similarly अगर हमें किसी individual person के साथ chat open करना है तो उसे हम इस तरह से प्रेस करके रखेंगे इस three dots पर जाएंगे यहां पर add shortcut add कर देंगे तो यहां देखिए यह भी आ गया है हमारी home screen पर और अब इस individual के साथ हम directly SMS कर सकते हैं या WhatsApp chatting कर सकते हैं बिना WhatsApp application को खोले नाओ नेक्स्ट जो tips and tricks है वो है different audio settings for different apps जैसे की ringtones, media, notification, etc. इसके लिए आपको अपने android phone का volume up button प्रेस करना है कुछ इस तरह से प्रेस कीजिए volume आप button प्रेस करेंगे यहां आपको इस तरह का एक option नजर आएगा यहां पे three dots नजर आ रहे हैं इस three dots पे click करेंगे तो इस तरह से options नजर आ जाएंगे तो यहां देखिए यह system settings के audio है audio volume यहां पे ringtone का volume है इसे आप अपने प्रेस कर सकते हैं यहां पे volume है audio के लिए यहां पे music के लिए तो इस तरह से आप अलग-अप्रिकेशन के लिए अलग-अलग volume सेट कर सकते हैं अब नेक्स्ट जो ट्रिक है वो है double up your charging speed जनरली अगर हमें charging speed को double up करना होता है तो हम क्या करते हैं volume अपने power button को press करते हैं और इसे power off करके उसे charge करते हैं तो वो charging speed double हो रहता है लेकिन अगर हम चाहते हैं कि हम अपने phone को power off ना करें और charging speed भी double करें तो इस bar को down कीजिए और अपने phone को flight mode में लगा दीजिए और फिर आप इसे जब charge करेंगे तो आपका charging speed almost double हो जाएगा नाओ नेक्स्ट जो trick है वो है triple tap to zoom screen कुछ इस तरह से यहां देखे यह zoom हो गया फिर से zoom in करना है कुछ इस तरह से कर लेंगे सिरफ screen को नहीं हम किसी application को भी zoom कर सकते हैं तो यह हम triple tap करते हैं कुछ इस तरह से तो यहां देखे यह कुछ इस तरह से बड़ा हो जाएगा इस तरह से आप छोटा कर सकते हैं इस तरह से बड़ा छोटा कर सकते हैं इसके लिए आपको करना क्या है अपने settings में जाएए जाएक और निच्टे आएगा एक apple जाएति अखेए अदिए इस पर क्लिक करेमे और यहां हमें नजर आएगा एक Action idag t ability enhancement सैपक्लिक करेंगे और नीचे जाएंगे हमें नजर आएगा option Magnification यहां आपको Magnification को कुछ इस तरह से हमें हमें on करना है और उसके बाद आपको यहां नजर आएगा tap accessibility बटन यहां पर click करेंगे और इस magnification shortcut को भी हमें on करके रखना है और फिर जब आप triple tap करेंगे अपने screen पर या किसी भी application पर तो कुछ इस तरह से आप zoom कर सकते हैं now next जो option है वो है floating shutter button for camera कुछ इस तरह से यह मैंने अपना camera खोल दिया और यहां आप देख सकते हैं दो shutter button नजर आ रहे हैं यहां मैं एक कुछ object रख लेता हूं कुछ यहां आप देख सकते हैं दो shutter button नजर आ रहे हैं एक यह और एक यह इससे आप float करवा कर कहीं भी ले जा सकते हैं और इससे भी आप photo घीच सकते हैं कुछ इस तरह से इस तरह से इस तरह से इस तरह से इस के लिए आप अपना camera open कीजिए settings में जाएंगे नीचे जाएंगे तो हमें option नजर आएगा shooting methods और यहां आपको कई सारे options नजर आएंगे और एक जो option नजर आएगा वो है floating shutter button अभी यह मेरा on है तो इसे मैं off कर देता हूँ तो देखिए यह यहां से इस से गाएग हो गया है मेरा camera है और यहां से floating shutter button गाएग है अगर मुझे इसे लाना है तो यहां settings में जाएंगे और पीर नीचे जाएंगे shooting methods. Syncres, Sorting Statter Button, इससे हम on कर लेते हैं, और जब हम देखेंगे तो यह देखेंगे से यह श्यक्तर बंट आ गया है, और इससे हम कुछ इस तरह से तस्वीरें ले सकते हैं, इससे हम यहा कर सकते हैं, इससे भी तस्वीरें ले सकते हैं. Now next जो ट्रिक है वो है offline Google Maps कही बार हम ऐसी जगहों पे होते हैं जहां internet का access नहीं होता है और हमें Google Maps access करने के जुरूत पड़ती है तो इसके लिए हमें क्या करना है कि हम अपना Google Maps open करेंगे और अपने profile, right hand top corner पे आपको आपका profile नजर आएगा, वहाँ क्लिक कीजिए यहाँ देखिए menu में आपको नजर आएगा offline map इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे एक map मैंने डाउनलोड करके रखा है यहाँ पे इस तरह से map है बैग जाते हैं, select your own map यहाँ पे आप अपना map select कर सकते हैं जिस भी area का map आपको डाउनलोड करना है वहाँ जाईए जैसे कि मैं यहाँ पे जाता हूँ, suppose लखनव इससे जड़ा सा zoom कर लेते हैं और फिर इसे हम यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे और एक बार डाउनलोड होने के बाद फिर आप इससे offline कहीं भी कभी भी access कर सकते हैं तो दोस्तो यह था 7 useful android phone hacks, tricks and tips आसा करता हूँ आपको इसमें से कुछने कुछ tricks पसंद आया होगा अगर आपको यह video पसंद आया तो इसे like और share करें और इस तरह के और videos देखने के लिए मेरे channel को subscribe करना ना भूलें नमस्कार and keep learning